श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव। जिसके चित्त में लोभोपहत चेतसा, जिसके चित्त में लोभ, ऐसे लोग अपने ही कुल का नाश कर लेते हैं और मित्रों के समझाने पर भी समझते नहीं, विरोध करते। जो कहे ये काम गलत है वो व्यक्ति भी अच्छा नहीं लगता। कृष्ण ने समझाया, भीष्म ने समझाया, विदुर ने समझाया, राजा द्रुपद ने समझाया, पर दुर्योधन को बात समझ नहीं लगी। और धृतराष्ट्र अपने पुत्र मोह में यह बात कि युद्ध से नाश होगा, युद्ध से कल्याण नहीं होगा, यह बात वह भी नहीं समझ पाया। उसने एक ही बात कही कि मेरा पुत्र राजी नहीं, सो मैं राजी नहीं, मुझे मेरा पुत्र श्रेष्ठ है, मुझे मेरा पुत्र प्रिय है, मेरा पुत्र इस बात को नहीं समझता, इस कारण से मैं इस युद्ध को रोकने में असक्षम हूं। अर्जुन कहता है क्या लोभ का ये खेल है कि जो समझाए उसकी बात समझ नहीं आ रही, वो भी दुश्मन लगता है। कथम न गेयम, हे जनार्दन, कुल का नाश जिस लोभ से हो रहा है वह लोभ से बड़ा पाप है कोई? कुलक्ष कृतम दोषम, अपने आप को इस दोष से पीछे नहीं हटाना चाह रहा और ऐसा विचार भी नहीं करता, ऐसा सोचता भी नहीं। हे जनार्दन, ऐसा सोचने को भी तैयार नहीं कि हम लोगों का इस युद्ध के बाद क्या होगा, एक बार नहीं सोचता। कुलक्ष्य प्रणश्यन्ति कुल धर्मः सनातनः, धर्मे नष्टे कुलम कृत्सन्म धर्मो अभिभवत्युत। अब हमारे इस कुल का नाश अगर हो गया तो कुल का धर्म भी जाएगा। अर्जुन अब एक सामाजिक दृष्टिकोण से बात को ला रहा है सामने। हर कुल का एक धर्म है, धर्म संगत कुल जी रहा है, कुछ मर्यादाएं, कुछ नीतियां, कुछ नियम के साथ चलता है। जब कुल का ही नाश हो जाएगा तो कुल के द्वारा बनाई गई उन नीतियों, उन धर्मों का पालन कौन करेगा? कौन? और ये नीतियां आज से नहीं है, सनातन है, कब से चल रही हैं हमारे कुल में। और जिस समय कुल धर्म नष्ट हो जाएगा तो धर्म भी नष्ट हो जाएगा। देखिए, नीति आपके जीवन का एक पहला आधार होता है। जिन घरों में माँ-बाप अपने बच्चों को बुनियादी शिक्षा, बुनियादी शिक्षा मैं कह रही हूँ, घर आए तो मेहमान का स्वागत करो, बेटे उठो, पानी पिलाओ, पाँव छुओ, प्रणाम करो, इन्हें बैठाओ, भोजन कराओ, इनके लिए बिस्तरा लगाओ, गाय पक्षियों को अनाज दो, दाना दो। ये बुनियादी बातें माँ बाप सिखाते हैं। पहली रोटी गाय की। साधु है, ब्राह्मण है, सेवा करो। रोगी है, गरीब है, उसका ख्याल करो, दान दो। सुबह उठो। ये सुबह उठने का पाठ भी कौन देगा? ये माँ पिता देते, पितामह देते। हाँ, वो, वो बात अलग है जिस घर में माँ बाप खुद ही दस बजे तक सो रहे हों, उनके घरों की मैं बात नहीं कर रही हूँ। मैं उस स्वस्थ परिवार की बात कर रही हूँ जहाँ पूजन चलता है तुलसी का, गाय का, पीपल के वृक्षों को। शाम हो गई, अब पत्ते न तोड़, ये जीव, जीव हत्या है, पत्ते सो गए हैं। माँ बाप का तरीका है समझाने का। बड़ा है, बुजुर्ग है, उसको बैठा, खुद खड़ा हो जा। बुनियादी चीजें। अब अगर ये बेस, ये एथिक्स का बेस अगर तुम्हारा है तो इसी के आधार पर फिर आपके भक्ति, योग, इन सब श्रेष्ठ कर्मों का, श्रेष्ठ दर्शनों का उपार्जन भी हो जाएगा। पर जिसकी ये बुनियाद ही नहीं, जिनके घरों में तमोगुण का राज्य चल रहा है, उन घरों में क्या वेदांत पढ़ा जाएगा? क्या उन घरों में गीता को समझने की कोशिश होगी? क्या ऐसे घरों में जाप साहिब और जपजी साहब पढ़े जाएंगे? नहीं, नहीं, नहीं। वहां अश्लील गीत संगीत होंगे, जहां सिर्फ खाना पीना और कैसे कमाएं इसका कोई लिहाज नहीं है, बस धन होना चाहिए, मार के लाओ, चोरी से लाओ, डाके से लाओ, रिश्वतखोरी से लाओ, बस धन लाओ और भोगो।
जहां कुल धर्म नहीं होगा वहां धर्म का भी नाश होता है और पाप दबा लेगा, पाप भी दबा लेगा। जो भी पीछे इंसान बचेंगे उनके मन के पास सिर्फ एक ही चीज बचेगी और वो है पाप। कुल धर्म गया, धर्म गया, पाप दबा लेगा। और फिर ऐसी हालत में पाप का जब बढ़ावा हो जाएगा, कुल धर्म जब नहीं रहेगा, तो अर्जुन तीसरी अब बात कह रहे, अधर्मा भी भवात कृष्ण, कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुल स्त्रिया श्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्ण संकर। जिस परिवार में कुल धर्म का नाश हो जाएगा, ऐसे परिवार की स्त्रियां पथ भ्रष्ट हो जाएंगी, पथ भ्रष्ट हो जाएंगी। ये अब मैं थोड़ा सा इस पे टिप्पणी जरूर करना चाहूंगी कि अर्जुन उस काल की बात कर रहा है जब मनुस्मृति का जोर था, जहां यह सोच थी कि कन्या अविवाहित हो तो भाई और पिता के आश्रित है, शादी हो जाए तो पति, विधवा हो जाए तो पुत्र उसकी रक्षा करेगा। ये सोच उस समय पर काफी प्रभावी थी। हालांकि ये वही युग है जिस युग में स्वयं अर्जुन की मां कुंती ने विवाह से पूर्व कर्ण को जन्म दिया था, जहां खुद ये पांडव अपने पिता के नाम से नहीं अपनी माता के नाम से जाने जा रहे हैं, पर कहीं ना कहीं ये पुरुष अभिमान है जो फिर उछल के आ गया है उसका कि पुरुष नहीं रहेंगे तो स्त्रियों का कुल धर्म नष्ट हो जाएगा। इसके पीछे एक थोड़ी सी बात यह भी आती है, पुरुष बिगड़ जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बच्चे जिम्मेदारी माता की होते हैं ना कि पिता की। पिता का काम धन लाना है, कमाना और धन लाना है। पहले नौ महीने बच्चा रहता माँ की गर्भ में, फिर कम से कम बारह साल की उम्र तक रहता है माँ की गोद में। पिता हिरण्याक्ष हो कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि माता भक्ता थी। उसने अपने पुत्र को भक्ति का, प्रेम का, सत्य का पाठ पढ़ा दिया, कोई फर्क नहीं।
और भी देखें तो कितने ही ऐसे सैकड़ों उदाहरण हमें इतिहास में मिलते हैं जहां माताओं ने अकेले दम पर अपने बच्चे का इतना सुंदर लालन पालन किया कि ऐसी कोई कमी प्रतीत नहीं हुई। स्त्री पूर्णा होती है, वह पूर्णा। पिछले दिनों मैं एक फिजियोलॉजी और एनाटॉमी की एक बुक देख रही थी, किताब देख रही थी। उसमें एक्स एंड वाई क्रोमोसोम्स के बारे में ये डायग्राम था जिसमें उन्होंने ये दिखाया कि जो एक्स क्रोमोसोम वो वाई से बड़ा होता है, माने स्त्री का शरीर जिन एक्स क्रोमोसोम से बनता है वो एक्स क्रोमोसोम का जो साइज है वो वाई, वाई क्रोमोसोम जिससे लड़के का लिंग बनता है, मेल चाइल्ड बनता है, वो वाई क्रोमोसोम एक्स से छोटा होता है। इसका मतलब क्रोमोसोम की लेवल पर भी स्त्री पुरुष से बड़ी है। अब चक्कर यह है, जो फर्क प्रकृति ने दे दिया उसी को मिटाने के लिए पुरुषों ने जाने कितने यत्न कर दिए कि जैसे तैसे इसको दबाओ, जैसे तैसे इसको बताओ, तेरे बगैर हमारा कुछ नहीं होगा। और आज की, आज की क्या, इससे बहुत लंबे समय से बहुत सी स्त्रियां ये मानती भी हैं, पति नहीं है तो हाय कैसे जिएंगे, भाई ना रहे हाय कैसे जिएंगे, रात अंधेरे बाहर निकलना पड़े तो भी हाय कैसे जाएंगे। ये जो हाय है ये परमानेंट फीचर बन गया, टेल हो गई है, पूंछ बन गई। सो कहीं ना कहीं वही भाव अर्जुन प्रकट कर रहा है। स्त्रियां कुल को संभालती हैं, पुरुष बिगड़ भी जाए तो भी स्त्रियां ही कुल संभालती हैं। और अगर स्त्रियों का ही धर्म नष्ट हो जाए तो ऐसे परिवार का कोई भविष्य नहीं रह जाएगा, वर्ण संकर होगा। वर्ण संकर को थोड़ा और समझें। संकरो नरकायेव कुल घ्राणाम कुलस्य च पतंति पित्रो ह्येषाम लुप्त पिंडोदत क्रिया। वर्ण संकर जातीय व्यवस्था को, जो आश्रम की व्यवस्था है उसको देख करके कह रहे ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य, इन चार जातियों का परस्पर विवाह उचित नहीं माना गया।
शूद्र ब्राह्मण से ब्याह जाए, क्षत्रिय वैश्य से ब्याह जाए, वो कहते ये ठीक नहीं। अपनी अपनी जाति का अभिमान बड़ा गहरा है। अब इसमें कुछ बातों को समझना जरूरी है, नहीं तो ये लगेगा कि गीता क्या ऐसे जातिवाद को बढ़ावा देती है क्या? नहीं देती, नहीं, जातीयता को बढ़ावा नहीं देती। ब्राह्मण का अर्थ क्या ये समझें। ब्राह्मण का अर्थ ये नहीं जो ब्राह्मण पिता के घर पैदा हुआ। हमारे ऋषियों ने कहा ब्राह्मण वह है जिसने ब्रह्म का बोध किया। वैश्य कौन है? जिसकी बुद्धि व्यापार में नफे नुकसान में बड़ी अच्छी चलती हो, वो वैश्य है। जिसकी बुद्धि सिर्फ शरीर तक सीमित है, बहुत ज्यादा आईक्यू लेवल नहीं है, उसे शूद्र कहा। जिसके भीतर पौरुष वीर रस की मात्रा अधिक है, उसको वीरतापूर्ण क्षत्रिय धर्म कहा गया। पर यहां अर्जुन दूसरी बात कह रहा है, वो अकलमंदी की बात नहीं कह रहा है। हालांकि बहुत से सनातन धर्म के जो साधु और महात्मा हैं वो आज भी इसी श्लोक को आधार मान के वो अपने श्रोताओं से ये कहते हैं कि अगर तुम ब्राह्मण हो तो ब्राह्मण से ही ब्याह करो, क्षत्रिय हो तो क्षत्रिय से ही ब्याह करो, वैश्य हो तो वैश्य से ही ब्याह करो, शूद्र हो तो शूद्र से ही ब्याह करो। बड़ा अजीब लगता है मुझे। सनातन धर्म के ही ऋषि उद्दालक ने अपने पुत्र श्वेत केतु से कहा था कि बेटे तू जन्म से शूद्र है, मैं ब्राह्मण हूं, इसका अर्थ ये नहीं कि तू भी ब्राह्मण। मैंने ब्रह्म का बोध किया इसलिए ब्राह्मण हूं, अभी तू शूद्र है। जिस दिन तू गुरु के द्वारा दिए गए तत्व ज्ञान का श्रवण मनन निधिध्यासन कर आत्मनिष्ठ होगा, उस दिन तू ब्राह्मण होगा। जा अब ब्राह्मणत्व को ढूंढ और उसके लिए गुरु को ढूंढ। ऐसी ऋषियों की परंपरा में कोई यह बात कहे कि जाति को जाति में ही ब्याह करना चाहिए, मेरी समझ में तो ये बात उतरती नहीं। ये कह सकती हूं मैं कुछ हद तक, अगर ब्राह्मण अर्थात एजुकेशन, विद्या, जरूरी नहीं कि आध्यात्मिक विद्या हो, अगर किसी का दिमाग इस लौकिक विद्या में अधिक चलता हो, उसका ब्याह किसी ऐसे इंसान से हो जाए जो कहे बस खाओ पियो मौज करो डांस करो भंगड़ा करो, अब आपस में बनेगी कैसे?
बुद्धि और स्वभाव मिलने चाहिए। इसका आपकी जाति से कोई लेन देन नहीं है। आपके स्वभाव, जब हम कहते हैं ब्राह्मण तो यह है स्वभाव, जब हम कहें क्षत्रिय तो यह है स्वभाव, जब हम कहें शूद्र तो यह है स्वभाव। कई बार कई महिलाएं मुझे लिखती हैं, हमारे पति आने नहीं देते शिविर में, क्या करें? मैंने कहा अब तो तुम कर चुके, जब ऐसे राक्षस से विवाह कर ही लिया है तो भोगो। पहले अकल नहीं थी, कहते नहीं थी। जब शादी करनी थी तो देखते थे लड़का सुंदर हो, लंबा हो, पैसा कमाता हो, नौकरी अच्छी हो, वो सब थे, शादी कर ली। अब जब सत्संग सुना तो समझ लगी नहीं ये तो कुछ नहीं, जीवन में तो कुछ और चाहिए। अब जब किसी और की कामना हो रही है और श्रेष्ठ होने की चाह हो रही है, तो वही पति जो सर्वश्रेष्ठ पुरुष लगता था आज वही रास्ते का कांटा हो गया। सही भी है, बुद्धि का विकास होना चाहिए। अब पहले नहीं था, अब हो गया, अब उसके लिए तो बड़ा शुभ लक्षण है, लेकिन अपने पति को समझाना मुश्किल हो जाता है। ऐसे ही कहीं कहीं पत्नियों को समझाना मुश्किल, कहीं कई जगह पति को समझाना मुश्किल। तो मेरी दृष्टि से जब हम कहें ब्राह्मण क्षत्रिय तो ये सोच और बुद्धि और स्वभाव से संबंधित है, ना कि आपके शरीर के जातीय धर्म से। भारत में बहुत बड़ी गिनती है जिनको यह मेरी बात शायद समझ ना लगे या अच्छी ना लगे। हम अग्रवाल तो शादी अग्रवाल से, हम शर्मा तो शादी शर्मा से। उसी को वो वर्ण संकर कह रहा है कि जिस वर्ण व्यवस्था में हम चल रहे हैं, इस वर्ण व्यवस्था में दोष आ जाएगा। जब कुल धर्म नष्ट होगा तो स्त्री जीवन यापन करने के लिए या शरीर के भोग के लिए किसी भी वर्ण के पुरुष के साथ जिएगी, रहेगी, ब्याह करेगी, फिर उनके जो संतान, ये जो मिक्स ब्रीड पैदा होगी, ये और भी सत्यानाश कर देगी। तो बहुत बड़ा दोष है वर्ण संकर का। ये होगा अगर युद्ध होगा, यही होगा। अर्जुन ये कह रहा है यही होगा अगर युद्ध होगा। कर्ण कुंती का पुत्र है, पिता सूर्य है, पर पाला इसको सारथियों ने, शूद्रों ने।
यह बात कभी भूलने नहीं दी ना अर्जुन ने ना युधिष्ठिर ने। जहां कहीं मौका बैठा तो उन्होंने तुरंत ताना मार दिया, अरे सूत पुत्र चुप रह, तू बोल मत, तुम हमारी क्षत्रियों की सभा में आ नहीं सकता। कर्ण कहते बहुत सुंदर था, बहुत बलवान, बुद्धिमान, देखने में भी प्यारा, शरीर भी उसका बलिष्ठ। जब द्रौपदी का स्वयंवर ठहरा तो ये भी पहुंचा। सब लोगों से जब निशाना न लगा तो कर्ण उठा। जैसे ही कर्ण उठा द्रौपदी घबराई और उसने कह दिया, मैं सूत पुत्र को अपने स्वयंवर में शामिल नहीं करूंगी। कर्ण को भूलने नहीं दी गई ये बात। अब इस दृष्टि में मैं कहूंगी दुर्योधन अर्जुन से भी अच्छा निकला, क्योंकि उसने कहा तू एक योद्धा है, वीर है, मैं तेरी वीरता का आदर करता हूं, तू किस घर में पला मुझे उससे कोई लेन देन नहीं। देखिए अर्जुन और दुर्योधन की ये मैं दोनों चरित्रों की बात इसलिए कर रही हूं ताकि तुम समझ पाओ कि कुछ ना कुछ दोष अर्जुन में दिख जाएंगे और कुछ ना कुछ गुण दुर्योधन में भी दिख जाएंगे। जिस कर्ण को धिक्कारा गया सबके द्वारा, उसे स्वीकार सिर्फ दुर्योधन ने किया था। अपना मित्र बनाया, एक राज्य दिया, राजा बनाया और अपने साथ बैठाया। दोषै रहिते कुल घ्राणाम वर्ण संकर कार कह उत्साद्यन्ते जाति धर्म कुल धर्माश्च शाश्वतः। इस वर्ण संकर कारक दोषों से हमारा कुल धर्म का घात कर देगा, सनातन कुल धर्म को नष्ट करेगा, जातीय धर्म नष्ट हो जाएंगे। उत्सन्न कुल धर्माणाम मनुष्याणाम जनार्दन नरके नियतं वासो भवति नुशुषम। अहो बत महत् पापम कर्तुम व्यवस्थिता वयम यद्राज्य सुखलोभेन हन्तु स्वजन मुह्यतः। हे जनार्दन, हम अपने कुल धर्म के नष्ट करने वाले बने, ऐसे में क्या समझदारी है? हम अपने कुल का नाश करें, वर्ण संकर हो, जो औलाद पैदा होगी, अब इस औलाद को कुल धर्म का पता नहीं, मरने बाद श्राद्ध कोई नहीं करेगा, नित्य कर्म कोई नहीं करेगा, जब श्राद्ध नहीं होगा तो पितरों की मुक्ति कैसे होगी? अब अर्जुन कर्मकांड को ला रहा है, जो हर कुल के धर्म का एक अटूट हिस्सा है। हालत तो ये है, इतना ऊंचा वेदांत ज्ञान सुनेंगे, पर जैसे ही बाप या माँ मर जाए ना तो कहते कहाँ दान करें, डरते हैं, कहाँ दान करें। उसने कहा था कौए को आटा डालो, डालूं मैं डाल ले।
भय। और जिसके घर में मृत्यु घटी हो ताजी ताजी, तो उनको तो ये अनुभव अभी याद भी होगा कि घर से जब लाश लेके जाने से लेके लाश को जलाने तक, अंतिम क्रियाकर्म करने तक, कितने ही समाज के ठेकेदार और पंडित और भाई आ जाएंगे, ए करो ए नहीं करो, एक करो ए नहीं करो, और घर वाले अच्छा जी अच्छा जी अच्छा जी। यहाँ पीछे नहीं मुड़ के देखो। जब आग लगा दें, संस्कार जल जाए चिता, तो कहते चलो घरों को, तो उसमें कहते अब पीछे नहीं मुड़ के देखना। वो क्यों? फिर पीछे मुड़ के देखोगे तो वो साथ में आ जाएगा। फिर पीछे मुड़ के नहीं देखो, घड़े में पानी भरो, घूमो, फोड़ो, पीछे नहीं देखो। हाँ नहीं देखूंगा मैं, आत्मा आत्मा कहने वाला उस समय ऐसा देह भाव में आता है, खूब उल्लू बनाया जाता उस समय। एक महिला ने मेरे से अभी अमेरिका में ये बात कही कि मेरे बच्चों जो हैं वो तो बिल्कुल अमेरिकन हो गए, तो मेरे को ना इस बात की बड़ी फिक्र हो रही है कि जब मैं मरूंगी तो मेरा जो अंतिम क्रियाकर्म है वो धर्म अनुसार कौन करेगा। मैं लो कर लो बात, मैं तू एक काम कर, अपनी टिकट कटा, सीधे हरिद्वार जा और अपना श्राद्ध कर्म खुद अपने हाथों से कर दे। अब उसके बाद वो तुझे क्रेमेटोरियम में जाके तुम्हारा खत्म कर दें शरीर, या किसी कब्र में गाड़ दें, कोई बात नहीं रह जाएगी, तुम्हें संतुष्टि रहेगी कि तुमने अपना अंतिम क्रिया कर्म, जो दान जो पुण्य करना वो खुद अपने हाथ से कर। कहती अच्छा ऐसे भी होता मैं, हाँ ये संभव है, मैं बिल्कुल संभव है। कोई चार साल पहले अपने शरीर के जन्मदिन पर हमने श्राद्ध कर्म अपना किया था। तो हमारा पंडित बोला, जो जिस ब्राह्मण को हमने बुलाया, तो वो मेरे से कहता है कि असल में शास्त्र कर्मकांड ने यह बात आदेश दी है कि हर मनुष्य को अपने हाथ से करना ही है, पर लोग चूंकि डरते हैं, अरे अपने हाथ से अपना श्राद्ध, इस कारण वो करते नहीं, और वो फिर सोचते हैं कि जब मरेंगे तो बेटा या बाद में जो परिवार के लोग हैं वो करें तो करें, हम क्यों करें। कह रहे पर मैं अपने पांडित्य काल में ये पहला श्राद्ध कर्म करा रहा हूं कि एक जीवित इंसान अपने हाथ से खुद कर रहा है। मैंने कहा भाई मुझको तो बस देखना था कि ये तमाशा होगा क्या, तो देख लिया बस।
तेरे ये जो भी तू कुछ कर रहा है इसके करने से कुछ मुझे आध्यात्मिक उन्नति या लाभ नहीं दिख रहा, पर just to see what it is, क्या होता क्या है। हालांकि जब आपने अपने मन से संसार की आसक्ति और ममता को त्यागा, जब आपने देह भाव छोड़ा, एक तरह से आपने अपनी मृत्यु का वर्ण कर लिया और यह जान लिया देह का स्वभाव मरना है और इस देह में जो है अमर अमृत स्वरूप, उसको तो मौत छू नहीं सकती। पर मरने बाद ठीक से दान पुण्य होगा नहीं होगा, श्राद्ध कर्म होगा नहीं होगा, इसकी फिक्र अच्छे खासे वेदांतियों को भी है। और वो ये कहते नहीं ये कुल धर्म, ये सनातन धर्म है, ऐसा होना चाहिए। मुझे ऋषिकेश में एक संत मिले थे, उनने कहा कि हमारे गुरु ने एक शाम हमसे कहा कि देखो हम जा रहे हैं। हमने कहा गुरुजी कहाँ जा रहे? कह रहे बस आज रात शरीर छूट रहा है सो हम जा रहे हैं। बोले कहाँ? बोले जहां भी तुम्हें उससे क्या लेन देन। बोले कुछ तो। कह रहे चल सुनना है तो सुन ले। हम अंतिम क्षण के करीब आते आते तक गंगा तट पे ध्यान करेंगे। जहां वो आखिरी क्षण आएगा उस समय हम अपने शरीर को गंगा में डाल देंगे ताकि मछलियां खा लें। और हम नहीं चाहते कि कोई हमारे मरने बाद हमारी मरण पुण्यतिथि मनाता फिरे। हम सनातन हैं, सनातन की क्या पुण्यतिथि? न किछ आएबो न किछ जाएबो, राम की दुहाई है। न किछ जन्मे न किछ मरे, अपने चलत आप ही करे। शरीर है जो पंचभूतों में वापस लीन होगा, बस इतनी सी तो बात है। इसका इतना हल्ला क्यों मचा? क्योंकि हरिद्वार ऋषिकेश में बड़ा शोर होता है। जब कोई मरे साधु तो उसका जुलूस निकालते बैंड बाजे के साथ, फिर हर साल उसके नाम का भंडारा होता है, लोग इकट्ठे होते हैं, उनके नाम की श्रद्धांजलियां होती है, बड़े बड़े पाठ और यज्ञ किए जाते हैं। हमारे महामंडलेश्वर जी ऐसे थे, ऐसे थे, ऐसे गुणगाथा गाई जाती। बोले ये तमाशा मुझे नहीं चाहिए।
और तुझे कह रहा हूं, तूने इस घड़ी इस पल जो कुछ मैंने तुझे कहा, अब तू भी भूल जा। तूने किसी गुरु भाई गुरु बहन को भी ये नहीं सुनाना, कल को तू ये ऐंठती फिरे, देखा मुझे बताया तुम्हें बताया भी नहीं, तू भूल जा, आप पीछे मत आना। इतना कह के तेजी से वो चले और गंगा के किस छोर गए मालूम नहीं, किस किनारे बैठे पता नहीं, किस घड़ी शरीर छोड़ा पता नहीं। पर इस स्त्री ने बताया कि अपने गुरु को अंतिम क्षणों में इतना ही बस कह करके निकलते हुए जाना, हमें नहीं पता कि उनके शरीर का क्या हुआ या क्या नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने इस बात की सख्त चेतावनी दे दी थी कि मेरे पीछे भी कोई नहीं आएगा।